इंतजार हुआ समाप्त। जी हाँ, इंतजार हो गया समाप्त। इंटर रिजल्ट का फाइनल Date यहाँ पे दोपहर के तीन बजे जारी होने की बात की गई है। फाइनल Date की अनाउंसमेंट कर दी गई है कि आपका फाइनल Date कब है और किस दिन आपका इंटर का रिजल्ट जो है वो आने जा रहा है, क्योंकि Bihar Board ने यहाँ पे तय सीमा जारी कर दी है कि कॉपी जांच जो है इतने दिनों में समाप्त कर लेना है। पूरी जानकारी यहाँ पे दी जा रही है। फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर करिए। चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लें ताकि Bihar Board की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। आपको बता दें कि Bihar Board ने पहले से ही समय रेखा जो है तैयार कर रखी थी कि इस दिन आपका रिजल्ट होगा, इस दिन जो है आपका कॉपी जांच जो है पूरा कर लिया जाएगा और यहाँ पे फिर से एक बार जो है यहाँ पे तय रूपरेखा के अनुसार ही आपका इंटर का रिजल्ट जो है वो जारी होने जा रहा है। ठीक है, आपको बता दें कि सबसे पहले अपडेट आपको ABHISHEK Tutorial पर दी जा रही है। Bihar Board की मानित रिजल्ट जो है हर साल से काफ़ी अच्छा इस बार होने वाला है, क्योंकि Bihar Board के परीक्षार्थियों ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, जो रिजल्ट जो है काफ़ी अच्छा होने वाला है और यहाँ पे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस जो है छात्रों ने यहाँ पे किया है। सिर्फ शहरी नहीं, ग्रामीण छात्रों ने भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे परफॉर्मेंस किया है।
या देखिए रोल कोड और roll number date of birth भी डाला जाता है। और बहुत लोग क्या होते हैं कि जैसे ही रिजल्ट जारी होता है उस टाइम
यहाँ पे अब तक जो कॉपी जांच हुई है इंटर के ऑब्जेक्टिव प्रश्नों की, यहाँ पे साफ क्लियर हो गया है। ग्रामीण छात्रों ने भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है और आपको बता दें ग्रामीण छात्रों को ऐसे भी शुरू से छूट दिया जा रहा है। ठीक है, और इस बार भी ग्रामीण छात्रों को ज़्यादा फायदा देखने को मिलेगा, क्योंकि आपको पता है कि टॉपर जो होते हैं मैक्सिमम ग्रामीण छात्र ही टॉपर होते हैं। यहाँ पर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने साफ साफ क्लियर किया है कि इंटर की जो परीक्षा है वो काफ़ी अच्छी तरीके से ली गई है और बिल्कुल कदाचार मुक्त हुई है, जो कि अन्य साल की जो अपेक्षा है वो बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस रहा है और कहीं भी किसी तरह की कदाचार की खबरें नहीं आई हैं और काफ़ी अच्छा एग्जाम कंडक्ट किया गया है, जिससे परीक्षार्थी जो है उनके काफ़ी अच्छे मार्क्स मिलेंगे और बोनस मार्क्स, एक्स्ट्रा मार्क्स ये सारे उन्हें दिए जाएंगे, क्योंकि कोई भी किसी तरह की चीटिंग यहाँ पे किसी सेंटर से नहीं आई है। सब्जेक्टिव कॉपी की जांच की बात करें तो सब्जेक्टिव कॉपी के लिए साफ साफ क्लियर किया गया है कि जो लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय की जो कॉपी है वो भी जिला वाइज सभी जगह सेंटर पे भेजे जा रहे हैं। जैसा कि मैंने कल भी बताया था कि जिला वाइज आपकी कॉपियों को भेजा जा रहा है और जिला वाइज जो है कॉपियों को जांच किया जाएगा, इसलिए ये प्रक्रिया जो है वो फास्ट की जा रही है ताकि रिजल्ट जो है इंटर का तय समय पे आ पाए और सभी छात्र जो है अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले पाए और छात्रों को काफ़ी अच्छा मौका मिले उन्हें मनपसंद कॉलेज में एडमिशन लेने का। ठीक है, यहाँ पे जानते हैं कि क्या Bihar Board ने फाइनल Date क्या बताया है।
इंटर और मैट्रिक का रिजल्ट मोबाइल में डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है और bihar board result 2023 सर्च करना है। जैसे ही सर्च करेंगे प्ले स्टोर में जाकर तो आपके सामने बहुत सारा ऐप आ जाएगा। तो यहाँ पे जो आपको रेड कलर का दिख रहा है इस ऐप पे आपको क्लिक करना है और इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने से पहले आपको वहाँ पे फाइव स्टार लगा देना है और यहाँ पे कमेंट सेक्शन में जाकर आपको लिख देना है bihar board result 2023, ठीक है। और सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, डायरेक्ट आप लिंक पे भी जाके क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं।
डाउनलोड करने के बाद आपको ओपन करना है तो आपको इस तरीके से खुलकर आएगा। टेंथ वाले टेंथ पे क्लिक करेंगे, ट्वेल्थ वाले ट्वेल्थ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपना रिजल्ट चेक रिजल्ट पे क्लिक करके चेक कर पाएंगे।
के लिए फाइनल डेट जो बताई गई है उसमें दो डेट की बात कही गई है। पहली डेट जो है वो आपका 15 मार्च के आसपास रखा गया है, ठीक है। अगर सारा मूल्यांकन समय पे हो जाता है तो 15 मार्च तक आपका इंटर का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। लेकिन अगर मूल्यांकन के बाद किसी तरह की फिर से सुधार की बात की जाए या किसी जिले का कुछ बाकी रह जाए तो सब कुछ सुधार करते हुए 25 मार्च तक फाइनली आपका इंटर का रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया जाएगा। यानी 25 मार्च से पहले आप लोग का इंटर का रिजल्ट जारी होने जा रहा है। तो बने रहे इस चैनल पे ताकि bihar board की हर लेटेस्ट अपडेट आपको मिल सके। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। बने रहे इस चैनल पे। Thanks for watching this video.